ओम शांति। छः आठ दो हज़ार बाईस के ईश्वरीय महावाक्य हैं। आज के साकार मधुर मुरली में मीठे मीठे प्यारे प्यारे शिव निराकार परमपिता परमात्मा ने कहा, शिव अर्थात कल्याणकारी बाप ने मीठे बच्चों से कहा, मीठे बच्चे, ज्ञान सागर बाप और ब्रह्मपुत्रा नदी का यह संगम हीरे समान है। यहाँ तुम बच्चे आते हो कौड़ी से हीरे जैसे बनने। ब्रह्मपुत्रा नदी किसे बाबा ने कहा और ज्ञान सागर कौन? ज्ञान सागर अर्थात शिव परमात्मा बाप। और ब्रह्मपुत्र नदी का संगम कौन? ब्रह्मा बाबा के तन में परमात्मा ने अपना आधार लिया है ना, तो उसे ही फिर ब्रह्मपुत्र कहा। ब्रह्मपुत्र नदी का बाबा ने आज कहा है। तो यह संगम हीरे समान है और यहाँ तुम बच्चे आते हो कौड़ी से हीरे जैसा बनने। प्रश्न है मुरली का, सतयुगी राजधानी की स्थापना कब और कैसे होगी? उत्तर में बाबा ने कहा, जब सारी पतित सृष्टि की सफाई हो अर्थात पुरानी सृष्टि का विनाश हो, तब सतयुगी राजधानी की स्थापना होगी। उसके पहले तुम्हें तैयार होना है, पावन बनना है। नई राजधानी का संवत तब शुरू होगा जब एक भी पतित नहीं रहेगा। यहाँ से संवत शुरू नहीं होगा। भल राधे कृष्ण का जन्म हो जाएगा, लेकिन उस समय से सतयुग नहीं कहेंगे। बाबा आज बहुत गुहा राज समझा रहे हैं। जब वह लक्ष्मी नारायण के रूप में राजगद्दी पर बैठेंगे तब संवत प्रारंभ होगा। तब तक आत्माएं आती जाती रहेंगी। आज बहुत बड़ी बात बाबा ने कही। कई मनुष्य आत्माओं के, कई बाबा के बच्चों के मन में यह ज़रूर सवाल उठ रहा होगा, तो आज बाबा ने मुरली में जवाब दिया है। यह सब विचार सागर मंथन करने की बातें हैं। गीत है यही बहार है। ओम शांति। यह बच्चे कहाँ आए हुए हैं? ज्ञान सागर के कंठे पर। वैसे रहते हैं ज्ञान गंगाओं के कंठे पर और अभी आए हैं ज्ञान सागर के कंठे पर। कौन आए हैं? ज्ञान गंगाएं। क्या बनने लिए? कौड़ी से हीरे अथवा कंगाल से सरताज बनने लिए। ब्रह्मा है ब्रह्मपुत्रा और शिव है ज्ञान सागर। यह है ब्रह्मपुत्रा नदी, बड़ी नदी है ब्रह्मा। तो बच्चा तो है ना, ब्रह्मा भी तो बच्चा है, बाबा कह रहे हैं। भल नदी ब्रह्मपुत्रा बड़ी नदी है, लेकिन बाबा की तो रचना है। तो ब्रह्मा वल्द शिव, तुम हो पौत्रे और पौत्रियां। कलकत्ता में सागर और नदी का बड़ा भारी मेला लगता है। बाबा कहते वहाँ गंगा, ब्रह्मपुत्रा और सागर मिलते हैं। ब्रह्मपुत्रा में और भी नदियाँ मिलती हैं, मुख्य है ब्रह्मपुत्रा और सागर का संगम, उनको ही कहते हैं डायमंड हार्बर। यह नाम अंग्रेजों ने रखा है, अर्थ कुछ भी नहीं समझते, नाम सिर्फ ऐसे ही रख दिया है। बाप अर्थ समझाते हैं, तुम आए हो इस समय ब्रह्मपुत्रा और ज्ञान सागर के पास सम्मुख, वहाँ भी सागर के सम्मुख जाते हो हीरा बनने के लिए, परंतु हीरों के बदले पत्थर बन जाते हो, क्योंकि वह है भक्ति मार्ग। तन तो हम द्वापर से धोते आए हैं, हम्म, लेकिन उससे हमारी आत्मा की शुद्धि तो हुई नहीं, होती ही नहीं, होगी ही नहीं, क्योंकि जब तक आत्मा को धोने वाला ना आए तब तक ये आत्मा की धुलाई हो ही नहीं सकती। तो ज्ञान सागर आता है ब्रह्मपुत्रा नदी के मुख से, फिर हमें ज्ञान देता, फिर और और ज्ञान गंगाएं नदियां निकलती हैं, है ना, वो सबसे बड़ी नदी है और ज्ञान सागर तो है ही सबसे ऊंचते ऊंच। तो इस तरह बाप समझाते हैं कि हम भक्ति मार्ग में भल कितना भी स्नान आदि करा, कुछ भी किया, सागर के सम्मुख भी जाते हो, लेकिन वहाँ कुछ भी मिलता नहीं, हीरों के बदले पत्थर बन जाते हो। यह संगम है आत्मा और परमात्मा का, दोनों इकट्ठे हैं। यहाँ परमात्मा किसके साथ कंबाइंड होकर के हमें ज्ञान दे रहे हैं? ब्रह्मा बाबा के तन में आकर के, है ना, यहाँ बैठते हैं ना, तो बाबा कहते हैं दोनों इकट्ठे हैं। हम्म? वह जड़ है, यह चैतन्य है। यहाँ किसका संगम बाबा ने बताया? आत्मा और परमात्मा का, है ना। और बाबा कहते दोनों इकट्ठे हैं, वह जड़ है, यह चैतन्य है। यह तो कहाँ भी जा सकते हैं, कौन? बाबा। तो बच्चों को हमेशा यह समझना चाहिए कि ब्रह्मपुत्रा और सागर दोनों इकट्ठे हैं चैतन्य में। यह जैसे कि हीरे बनने का संगम हो गया। तुम हीरे जैसा बनो, यह है ब्रह्मपुत्रा और एडॉप्टेड ज्ञान गंगाएं। यह नदियां तो अनगिनत है। बाबा ने आज पूरे मुरली में नदियों का राज प्रैक्टिकल में यथार्थ रीति समझाया है, बुद्धि से समझ करके इसे अपने जीवन में अप्लाई करने का है। जीवन जीने की कला ही बाबा सिखा रहे हैं। हर रीति बाबा हमें हर एक महावाक्य को बहुत अच्छी रीति, सहज रीति समझाते हैं, क्योंकि हम बच्चों ने जो द्वापर से समझा है उसे तो फिर बाबा ऐसे ही अपने इजी भाषा में समझाएंगे तभी समझ आएगा। अब बाबा कहते हैं ब्रह्मपुत्र और एडॉप्टेड ज्ञान गंगाएं, यह नदियां तो अनगिनत हैं। उन नदियों का तो उनको मालूम है कि भारत में इतनी नदियां बहती हैं, इतनी नदियां हैं, ना जाने कितनी सारी, तो यह तो अनगिनत है। इन ज्ञान नदियों का तो अंत नहीं पाया जा सकता है। सागर से नदियां इस समय ही निकलती हैं। यथार्थ में यही राज बाबा आज समझा रहे हैं। पहले तो ब्रह्मपुत्रा निकलती है, फिर उनसे छोटी छोटी नदियां निकलती हैं। पहले दादियां तैयार हुई ना वो मंडली के नाम से, है ना, ज्ञान फैलाने के लिए। अब देखो तो 140 दूसरे विदेशों में भी बाबा की ये ज्ञान नदियां बह रही हैं। तो सबसे बड़ी नदी ब्रह्मपुत्र बाबा कहते, फिर उनसे छोटी छोटी नदियां निकलती हैं। तुम जानते हो नंबर बार पुरुषार्थ अनुसार कोई बड़े हैं कोई छोटे हैं। यह सब मनुष्यों को हीरे जैसा बनाते हैं। ऐसे भी नहीं कहेंगे कि सूर्यवंशी ही महाराजा महारानी बनते हैं, नहीं। यथा राजा रानी तथा प्रजा। तुम सबका जीवन हीरे जैसा बनना है। जो स्वर्ग के लिए थोड़ा भी पुरुषार्थ करते हैं वह हीरे जैसा बनते हैं। यह ब्रह्मपुत्रा नदी और सागर दोनों इकट्ठे रहते हैं। तुम बच्चे जब आते हो तो अंदर में जानते हो कि हम जाते हैं बाप दादा के पास। बाप ज्ञान का सागर है, फिर प्रवेश करते हैं इस ब्रह्मपुत्र अर्थात ब्रह्मा में, और बाबा ही ब्रह्मा नाम रखते हैं, वो अपने आप ही तो वो नाम रख नहीं लेते हैं। तो इन द्वारा हमको हीरे जैसा बनाते हैं। बाबा क्रिएट कराते हैं इनके द्वारा नई दुनिया की, है ना। तो वो क्रिएटर है और इनके द्वारा क्रिएट कराते हैं। नई दुनिया सच्चे दुनिया की स्थापना है ना। अभी तो ये झूठी दुनिया है, तो सच्चे संसार की स्थापना का जो बीज डाला है बाबा ने, तो वो देखिए कितना विस्तार को हो रहा है। धीरे धीरे बाबा कहते हैं ना गुप्त रीति स्थापना, और एक तरफ फिर जो विनाश भी चल रहा है, तो एक तरफ डिस्ट्रक्शन एक तरफ कंस्ट्रक्शन। और आज बाबा ने जो बहुत बड़ा गुहा राज बताया है कि कृष्ण, राधे कृष्ण के जन्म के बाद भी सतयुग शुरू नहीं होगा, है ना। जब तक ना लक्ष्मी नारायण वही उनका स्वयंवर ना हो जाए और जब तक राजगद्दी लक्ष्मी नारायण को ना मिल जाए तब तक सतयुग नहीं कहेंगे, तब तक आत्माएं आती जाती रहेंगी। ये बहुत बड़ी बात बाबा ने आज बाबा के बच्चों को समझाई है, जिसमें फिर बाबा कहते हैं मूंझो ना, है ना। अब बाबा कहते इस तरह से अब जो जितना पुरुषार्थ कर श्रीमत पर चले, यह भी जानते हो। क्या जानते हो बाबा कहते हैं? क्या जानते हो? जहाँ तक जीना है वहाँ तक पुरुषार्थ करना है। शिक्षा तो मिलती रहती है, इम्तहान की रिजल्ट तो विनाश के समय ही निकलती है। एक तरफ रिजल्ट निकलेगी, दूसरी तरफ विनाश शुरू होगा, फिर तो हाहाकार हो जाता है। बात मत पूछो। इसलिए विनाश होने के पहले, लड़ाई होने के पहले तैयार होना है। ऐसे थोड़ी ना कि आग लग जाएगी तब आपको पानी ढूंढ लेना है, है ना? तो पहले ही तैयारी कर लेते हैं ना, इसीलिए घरों में देखा होगा आग लगे ना लगे, लेकिन उसके लिए साधन पहले ही तैयार किए जाते हैं, जैसे ताकि जैसे ही सायरन बजे और पानी चारों तरफ फैल जाए। तो बाबा कहते हैं इस तरह से ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाई शुरू हो तब फिर हम तैयार होंगे, नहीं, पहले लड़ाई के पहले तैयार होना है, समझना चाहिए, बाकी और क्या समय होगा। और यह भी जानते हो कि जब हमारी राजधानी स्थापन होती है तो यह सारी सफाई भी होनी है। एग्ज़ाम के लिए पहले से ही तैयारी करके रखनी है, है ना? तो तुम पावन बनते रहते हो और वह है पतित। सब पतित खलास हो जाएं, हिसाब किताब चुकतू कर सब वापस चले जाएं, एक भी पतित ना रहे, तब कहेंगे पावन दुनिया। तुम इस समय हो पावन, परंतु सारी दुनिया तो पावन नहीं है ना, है ना? पावन बनेगी जरूर, जब विनाश होगा तब सारी दुनिया पावन होगी, उसको नई दुनिया कहेंगे। नई दुनिया का संबंध कोई पूछे तो समझाना चाहिए। जब राजा, हाँ, जब महाराजा महारानी तख्त पर बैठे हैं, बैठते हैं, तब नया संबत शुरू होता है। फिर बाबा ने कहा, कोई यदि पूछे कि नई दुनिया का संबत कब शुरू होता है तो समझाना चाहिए जब महाराजा महारानी तख्त पर बैठते हैं, अर्थात लक्ष्मी नारायण आते राजगद्दी पर बैठते, तब नया संवत शुरू होता है। जब तक नया संवत शुरू हो तब तक पुराना जरूर कायम रहेगा। हाँ, तो यहाँ से संवत शुरू नहीं होगा। हम ब्राह्मण भल नए हैं, परंतु दुनिया अथवा सारी पृथ्वी थोड़े ही नई है, अभी है संगम। कलयुग के बाद सतयुग आना है। हम कहते ही हैं first prince princess Radhe Krishna, फिर भी हम उस समय सतयुग नहीं कहेंगे। जब तक लक्ष्मी नारायण तख्त पर नहीं बैठते हैं तब तक कुछ ना कुछ खिटपिट होती रहेगी। भल राधे कृष्ण आ जाते हैं। देखो, यह है विचार सागर मंथन करने की बातें। सतयुग जब शुरू होगा तब संवत शुरू होगा। सूर्यवंशी डायनेस्टी का संबत फलाना, परंतु प्रिंस प्रिंसेस के नाम पर संबत कभी नहीं होता है। बच्चों से शुरू हो जाती है क्या, रजाई नहीं ना? तो बाबा कहते प्रिंसेस के नाम पर संबत कभी नहीं होता, बाकी बीच के समय में आना जाना होता रहता है। छीछी मनुष्यों को भी जाना है, कुछ ना कुछ बचे हुए तो रहते ही हैं ना। जो भी बचे हुए होंगे वह भी वापस जाए, टाइम लगता है। यह कौन समझाते हैं? ज्ञान सागर भी समझाते हैं तो ब्रह्मपुत्रा ज्ञान नदी भी है, दोनों इकट्ठे समझाते हैं। आपने कई बार सुना होगा दादियों के मुख से, और कई बार बाबा ने भी कहा कि बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में आते थे। मैं आज फिर रिपीट कर रही हूँ, तब दादी, सॉरी, तब बाबा की आवाज़ चेंज नहीं होती थी। क्यों नहीं होती थी? क्योंकि बाप बा-, ब्रह्मा बाबा के बाजू में आकर के बैठते थे। लेकिन हमारे मनमोहनी दादी क्या साउंड बदल जाता था। क्या कारण था? क्योंकि उनके साथ वो बाप दादा कंबाइंड होकर आते थे, है ना, तो इसीलिए फिर उनका साउंड बदल जाता था। इसलिए बाबा कभी ब्रह्मा बाबा बोलते और कभी बा-, शिव बाबा बोलते, तो इ-, इसीलिए ब्रह्मा बाबा की मुरली को कभी भी बहुत ध्यान से सुनना चाहिए। ना जाने कब ब्रह्मा बाबा बोल दें और कब अपना एक्सपीरियंस सुनाने लग जाएं, और शिव बाबा तो बोलते ही हैं, तो बड़ा कंफ्यूजन कई बार मुरली में हो जाता है, है ना, तो मूंझ जाते हैं। बाबा कहते हैं ज्ञान सागर भी समझाते हैं तो ब्रह्मपुत्रा ज्ञान नदी भी है, दोनों इकट्ठे समझाते हैं। वह कुंभ का मेला तो वर्ष वर्ष लगता है, यह कुंभ का मेला सागर और ज्ञान नदियों का मेला तो संगम युग पर ही होता है। तुम बच्चे कहेंगे हम जाते हैं माता पिता व ज्ञान सागर और बड़ी नदी के पास, बाबा हमको इस बड़ी नदी और इन नदियों द्वारा वर्षा दे रहे हैं, अर्थात हीरे जैसा बनाते हैं। बाबा ने अपने बच्चों को निमित्त बनाया। बाबा खुद कहते हैं बच्चे मैं आकर के तुम्हारा हाथ पकड़ करके नहीं ले जाऊंगा, लेकिन तुम्हें निमित्त के द्वारा ज़रूर मेरा हाथ पकड़ पाऊंगा, है ना। तो यह समझने की बातें हैं। बाबा कहते हैं बाबा हमको इस बड़ी नदी और इन नदियों द्वारा वर्षा दे रहे हैं, अर्थात क्या कर रहे हैं, हीरे जैसा बनाते। कुंभ के मेले में कितना खुशी से बड़ी शुद्धि से जाते हैं और वहाँ मनसा वाचा कर्मणा पवित्र रहते हैं ना। मंदिर आदि जाते हैं, कहीं, अ, तीर्थ के लिए जाते हैं तो रहते हैं ना, पवित्र रहते हैं, विचारों में भी शुद्धि लेकर। तो बाबा कहते हैं कहीं भी जाते हैं, ज-, भल हम कुंभ में जाते हैं तो मनसा वाचा कर्मणा पवित्र रहते हैं। वह है जड़ यात्रा, हाँ, शरीर से करते हैं। यात्री अपना कल्याण करना चाहते हैं, पंडों का इतना कल्याण नहीं होता है जितना यात्रियों का। पंडे लोग तो पैसा इकट्ठा करने जाते हैं, उन्हों की इतनी भावना नहीं होती जितनी यात्रियों की होती है। इसमें बहुत लंबा समझाने की आवश्यकता नहीं है, बाबा ने बहुत सहज शब्दों में कहा है। हम्म, तो जितनी यात्रियों की रहती है ना भावना, शुभ भावना या जो भी उनके मन में लेकर के जाते हैं, उतनी शुभ भावना पंडे को नहीं होती, क्योंकि वो तो पैसा इकट्ठा करते हैं। बाबा कहते यात्री बड़ी शुद्ध भावना से जाते हैं तो कईयों को साक्षात्कार हो जाता है। अमरनाथ पर बर्फ का लिंग बना रहता है, सामने जाने से बर्फ ही बर्फ जैसे देखने में आती है। भावना वाले जैसे देखते तो खुश हो जाते हैं, यह तो कुदरत है, बर्फ में लिंग बन जाता है। मनुष्यों की ऐसी भावना बैठ जाती है, है कुछ भी नहीं। बाबा आज क्या कह रहे हैं, समझा क्या कह रहे हैं? हमने, आपने देखा होगा कई बार, आपको पिक्चर भी दिखा होगा, बादलों में क्या करते हैं, शिव का साक्षात्कार कर लेते हैं, बादल में कुछ ऐसा देख लेते हैं, उसको कैप्चर करके फिर और और जगह पर उसको फैला देते हैं कि देखो कुदरत को देखो, कुदरत का नज़ारा देखो, बादलों में कैसे भगवान दिख रहे हैं, है ना। ऐसे कहते हैं, जिसकी जिसमें भावना रहती है उसका चित्र वो बना करके और वो आकृति उन्हें दिख भी जाती है। ऐसे ही बाबा यहाँ हमें समझा रहे हैं कि बर्फ़ देखने, बर्फ़ तो बर्फ़ ही बर्फ़ है, है ना, लेकिन जिनकी भावना होती है, शुभ भावना, शुद्ध भावना होती है, और जिसका जिसमें मन लगा रहता है उसे वो वैसा दिख जाता है। तो फिर अमरनाथ पर बर्फ़ का लिंग बना रहता है, तो सामने जाने से बर्फ़ ही बर्फ़ है, बाबा कहते, लेकिन भावना वाले जैसे देखते तो खुश हो जाते हैं। यह तो कुदरत है, बर्फ में लिंग बन जाता है, मनुष्यों की ऐसी भावना बैठ जाती है। बाबा कहते हैं कुछ भी नहीं, सच्ची यात्रा तो अभी तुम्हारी हो रही है। मनुष्य समझते हैं भगवान के पिछाड़ी बहुत धक्का खाया है, भगवान से मिलने, परंतु भगवान मिलता ही नहीं है। बाबा ने समझाया है भगवान का तो चित्र नहीं निकाल सकते, बिंदी का फोटो क्या होगा, बिंदी तो सरक जाती। बाबा कहती है इतना सूक्ष्म ते सूक्ष्म बिंदु है कि आप उसे याद करोगे, साक्षात्कार हो भी जाए तो वो तो पल में सेकंड्स में सरक जाएगी, है ना। तो वह तो समझाने के लिए कहा जाता है कि स्टार है, भ्रकुटी के बीच चमकता है। कई बच्चियां भ्रकुटी में टीका लगाती हैं, यह सुना है ना कि आत्मा का निवास भ्रकुटी में है तो स्टार लगाती हैं। सच्चा तिलक अगर कहें तो वह है, राजाई का तिलक फिर बड़ा होता है, वह स्थूल राज तिलक मिलता है।
तुम बच्चों को ज्ञान आ जाता है कि हम आत्माओं को अब राज तिलक मिलता है। आत्मा समझती है कि अभी हमको परम पिता परमात्मा से राज तिलक मिलता है। भ्रकुटी के बीच बहुत अच्छा स्टार लगाते हैं, सोने का भी लगाते हैं। अभी तुमको सारा ज्ञान मिला हुआ है, हम स्टार अब हीरे जैसा बनते हैं, हम आत्मा स्टार हैं, परम पिता परमात्मा भी स्टार इतना ही छोटा है, परंतु उनमें सारी नॉलेज है। यह बातें बड़ी गुहा हैं। तुमको ज्ञान अर्थात सोझरा मिला है, हम्म, उजाले का रास्ता मिला है, सोझरा मिला है, परंतु परमपिता परमात्मा के रूप को भी देखा समझा है, देखा है कि नहीं? बाबा कहते जैसा आत्मा का साक्षात्कार होता है वैसे परमात्मा का भी होता है। कहेंगे जैसे तुम हो वैसे मैं हूँ। बाकी बच्चे को बाप का क्या साक्षात्कार चाहिए? एक पिता की याद करने के लिए कोई कोई पिक्चर, फोटो या फोन करके कोई कहता है कि मुझे याद करो, बच्चे नहीं कहता ना। तो बाबा कहते हैं फिर बाप का क्या साक्षात्कार चाहिए, है ना? बाप है, जैसे तुम हो वैसे वो है। आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती, आत्मा तो एक समान है, उसका कोई कलर कोई ऐसा नहीं है, जाति धर्म है ना, आत्मा तो एक समान है। इसीलिए तो बाबा ने कहा है ना, आपस में तुम एक पिता की संतान भाई भाई हो। और पहले भी कहा कि आत्मा एक शरीर छोड़ जब दूसरा मनुष्य का शरीर धारण करती है, तब आत्मा ये नहीं है कि हार्ट में फिट हो जाएगी जाके, या हाथ में, पैर में, पेट में कहीं फिट हो जाएगी, नहीं, वो तो उसका अकाल तख्त है ही भ्रकुटी के बीच, तो वो तो वहीं जो है जा कर के बैठती है शरीर में, है। तो बाबा कहते हैं आत्मा थोड़े ना छोटी बड़ी होती है, शरीर छोटा बड़ा होता है, शरीर की आयु बढ़ती है, आत्मा की थोड़ी। तो जैसे तुम वैसे बाप है, सिर्फ महिमा और पार्ट अलग अलग है। हम शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, बाप एक शरीर छोड़ दूसरा नहीं लेते हैं, है ना। तो वो तो लीज पर पतित शरीर में आते हैं, सिर्फ महिमा और पार्ट अलग अलग है और सबसे भिन्न भिन्न है, एक ना मिले दूसरे से। अब इस संसार में इतने सारे मनुष्य आत्माओं के पार्ट हैं, लेकिन एक आत्मा का पार्ट दूसरी आत्मा से नहीं मिलता ना। तो एक्टर्स का पार्ट एक जैसा थोड़े ही हो सकता है। इसको ईश्वर की कुदरत कहा जाता है। वास्तव में ड्रामा की कुदरत कहेंगे, क्योंकि बाबा ऐसे नहीं कहते कि मैंने ड्रामा बनाया है, ये तो बना बनाया है जो चल रहा है ना। फिर प्रश्न उठेगा कि कब बनाया।
इनको कहा ही जाता है कुदरत। यह चक्र कैसे फिरता है सो अभी तुम जान गए हो। आत्मा स्टार है, उसमें कितना बड़ा पार्ट है। परमपिता परमात्मा सर्वशक्ति मान वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी है। ज्ञान का सागर कहा जाता है। यहाँ किसको ज्ञान का सागर नहीं कहा जाता। वेद शास्त्र पढ़ने वाले वेद शास्त्रों का ही ज्ञान सुनाते हैं, बाकी बाप में जो ज्ञान है वह तो कोई में नहीं है। भगवान ही आकर सहज राजयोग का ज्ञान सिखलाते हैं, उनको ही ज्ञान का सागर कहेंगे। तो यह नदियाँ, नदियों का मेला लगता है। यह भी समझते हो कि सागर से नदियाँ निकलती हैं। कई बच्चों को यह मालूम भी नहीं रहता है। वैसे ही तुम्हारी बातों को भी कोई नहीं जानते। ज्ञान सागर कैसे आता होगा, उनसे ज्ञान गंगाएं कैसे ज्ञान पाती होंगी। यह हैं ज्ञान की बातें। मनुष्यों द्वारा बुद्धि में जो बातें बैठी हैं तो सच्ची बातों का किसको पता नहीं है। तुम अब उस सागर और इस ज्ञान सागर को जान गए हो। जो स्थूल में हम देखने जाते हैं ना ज्ञान सागर के तट पर, सागर में, सागर की लहरों को, तो यहाँ पर हमने उस ज्ञान सागर को और ये ज्ञान सागर मतलब ये बहने वाले सागर में अंतर समझ लिया है ना। अभी वह सागर और नदियाँ तो दुख देती रहती हैं, देती हैं कि नहीं? उफान पे आ जाती हैं, सुनामी आ जाती हैं, है ना। एक गांव के गांव, शहर के शहर, देश के देश डुबा देती हैं ना। नदियाँ उफान पर आती हैं तो कितने लोग उसमें बह करके अपना शरीर छोड़ देते हैं। तो बाबा कहते हैं वो तो सब अभी दुख देती रहती हैं, सागर भी उछल पड़े तो कितना नुकसान कर देते हैं। अभी ज्ञान सागर पतित पावन को सब याद करते हैं, उस सागर व नदियों को कोई याद नहीं करते। पतित पावन ज्ञान सागर को याद करते हैं, उस सागर से ही यह नदियाँ निकलती हैं। उनके नाम रूप देश काल को कोई जानते नहीं हैं। भल शिव नाम कहते भी हैं, सिर्फ लिंग का नाम रख दिया है। बाबा का नाम अविनाशी है ना। शिव बाबा रचयिता एक है, उनकी रचना भी एक है और अनादि है। कैसे अनादि है वह बाप बैठ समझाते हैं। सतयुग में यह त्योहार आदि कुछ भी होते नहीं, सब गायब हो जाते हैं। फिर भक्ति मार्ग में शुरू होंगे। मनुष्य समझते हैं स्वर्ग था फिर स्वर्ग आएगा, परंतु इस समय तो नरक है। इनकी आयु का किसको पता नहीं है, घोर अंधियारा है। कल्प की आयु का भी किसको पता नहीं है। कहते भी हैं यह जो ड्रामा है, यह फिरता रहता है, परंतु आयु का पता ना होने के कारण कुछ भी समझते नहीं है। ब्रह्मा के मुख द्वारा बाप बैठे सभी वेदों शास्त्रों का सार समझाते हैं तो उन्होंने फिर ब्रह्मा के हाथ में शास्त्र दे दिए हैं। वह भी सब शास्त्र हाथ में थोड़े ही पकड़ सकते हैं। कोई भी अगर इस शरीर को धारण करेगा तो भल वो देवी देवता हो और चाहे किसी भी योनि में, माना किसी भी कल्प के संगम पर आए या कल्प के सतयुग में आए या त्रेता द्वापर कलयुग कभी भी आए, तो ऐसा तो नहीं है ना कि वो शस्त्र दे देंगे तो वो शस्त्र छोड़ेगा ही नहीं या कुछ होगा नहीं, या वो ऐसे ही बैठकर खाएगा पिएगा कर्म करेगा, है ना, कुछ ना कुछ तो करेगा, चलेगा फिरेगा। कितने सारे मनुष्यों के कर्म हैं। तो बाबा कहते हैं कि ऐसे थोड़ी ना कि शास्त्र हाथ में थोड़ी ही पकड़ सकते हैं। वह ब्रह्मा द्वारा कोई सब शास्त्र थोड़े ही सुनाते हैं। जानते हैं ये सब भक्ति मार्ग के हैं, यह तो पढ़ते आए हैं। कब से पढ़ते आए हैं जानते कुछ भी नहीं, सिर्फ कह देते यह अनादि है। वेद व्यास ने रचे, वेदों को ऊंचा मानते हैं, परंतु लिखा हुआ है वेद शास्त्र आदि सब गीता की रचना है। तुम बच्चे जानते हो यह वेद शास्त्र आदि वही फिर वापस से बनेंगे, फिर वह नाम रखेंगे। अभी तुम जानते हो हम फिर पूज्य बन रहे हैं, फिर पुजारी बनेंगे तो मंदिर आदि बनाएंगे, राजा रानी मंदिर बनाएंगे तो प्रजा भी बनाएगी। हम्म, जैसे ही भक्ति शुरू होती है वैसे ही हम क्या करते हैं, दुखी हो जाते हैं। दुखी होने से फिर हम उसे याद करते हैं जिसने हमें सुख दिया था, वो भासना हमारे में आती है। तो सबसे पहले शिवालय बाबा ने कहा ना, तो बाबा कहते हैं जब हम पूजे, पहले पूजे फिर जब पुजारी बनेंगे तो मंदिर आदि बनाएंगे, है ना। राजा रानी को देखकर फिर प्रजा भी बनाएगी। भक्ति मार्ग शुरू होने से फिर सब मंदिर बनाने लगते हैं, घर घर में भी बनाएंगे। लक्ष्मी नारायण की राजधानी में तो राधे कृष्ण का मंदिर बन नहीं सकता। हाँ, मंदिर तो भक्ति मार्ग में बनते हैं, जैसे जैसे गिरते जाते हैं मंदिर बनाते जाते हैं। सूर्यवंशी और चंद्रवंशियों की तो प्रॉपर्टी है, वह वैश्यवंशी शूद्रवंशी भोगते हैं, नहीं तो यह राजाई कहाँ से आए। प्रॉपर्टी चलती आती है, बड़ी बड़ी जो प्रॉपर्टी है वह छोटी छोटी होते फिर आखिरी कुछ भी नहीं रहता है, आपस में बांटते जाते हैं। तो बच्चों को अब समझ में आ गया है कि कैसे हम पूजे बनते हैं, कितना समय बनते हैं, फिर कैसे पुजारी बनते हैं। अभी समझ गए ना कि परमपिता परमात्मा का नाम, रूप, देश, काल और उनका पार्ट क्या है। भक्ति मार्ग में भी भक्तों की शुद्ध भावना बाप ही पूरी करते हैं। वो बैठे मंदिर में विराजमान जड़ चित्र नहीं करते हैं। ऊपर बैठा परमात्मा जिसको हम याद करते हैं, लेकिन हम इनडायरेक्ट नहीं याद करते हैं, लेकिन वो जानता है कि हमारे बच्चे हमें याद कर रहे हैं किसी को आधार बना करके तो वो साक्षात्कार कराता है। अशुद्ध भावना रावण पूरी करते हैं। अभी तुमको ज्ञान सागर ने सारा ज्ञान बुद्धि में बिठाया है। सब तो नहीं समझेंगे, जो कल्प पहले वाले हैं वही निकलेंगे, निकलते रहेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार पहला बाबा ने कहा, जब तक जीना है पुरुषार्थ करते रहना है, बाप की शिक्षाओं को अमल में लाना है, बाप समान मास्टर ज्ञान सागर बनना है। दूसरा, रूहानी पंडा बन सबको सच्ची यात्रा करानी है, हीरे जैसा बनना और बनाना है। वरदान बाबा ने दिया, वरदाता विधाता ने श्रेष्ठ और शुभ वृत्ति द्वारा वाणी और कर्म को श्रेष्ठ बनाने वाले विश्व परिवर्तक भव। जो बच्चे अपनी कमजोर वृत्तियों को मिटाकर शुभ और श्रेष्ठ वृत्ति धारण करने का व्रत लेते हैं, उन्हें यह सृष्टि भी श्रेष्ठ नजर आती है। वृत्ति से सृष्टि और कृति कृति का भी कनेक्शन है। कोई भी अच्छी व बुरी बात पहले वृत्ति में धारण होती है, फिर वाणी और कर्म में आती है। आपका कुछ भी कर्म भी यदि हम करते हैं तो सबसे पहले आप क्या करते हैं? मन में विचार उठाते हैं, फिर क्या करते हैं? बुद्धि आती है, फिर वो संस्कार अर्थात कर्म में आती है। तो क्या होता है, बाबा ने कहा कोई भी अच्छी व बुरी बात पहले वृत्ति में धारण होती है, फिर वाणी में और फिर कर्म में आती है। वृत्ति श्रेष्ठ होना माना वाणी और कर्म स्वतः श्रेष्ठ होना। वृत्ति से ही वाइब्रेशंस वायुमंडल बनता है। श्रेष्ठ वृत्ति का व्रत धारण करने वाले विश्व परिवर्तक स्वतः बन जाते हैं। स्लोगन बाबा ने दिया, विदेही व शरीरी बनने का अभ्यास करो तो किसी के भी मन के भाव को जान लेंगे। विदेही व अशरीरी बनने का अभ्यास करो तो किसी के भी मन के भाव को जान लेंगे। बहुत सरल है। जितना अधिक आप आत्मा को निश्चय करेंगे और जितना आप आत्मिक स्वभाव में अपने निज गुणों में टिकेंगे, उतना ही सामने वाले की आत्मा को आप पढ़ पाएंगे, अर्थात उनके भाव को जान पाएंगे। जैसे जैसे आप अपने शुद्ध शरीर में आ, अपना मन लगाएंगे, जो एक अंदर शरीर है हमारा लाइट का, और उस अंदर रहने वाले एक लाइट के शरीर में यहाँ एक चमकता हुआ सितारा, वो भी एक लाइट का शरीर है। जब आप उस शुद्धि में आएंगे तो जैसे जैसे आप शुद्धता को धारण करते जाएंगे, वैसे वैसे आप क्या करेंगे, सामने वाली आत्मा के मन के भाव को जान लेंगे। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाप दादा, शुक्रिया आप सभी भाई बहनों के स्नेह का, प्यार का, और गुड नाइट।